युक्रेन युद्ध में रूस की मदद करने पर अमेरिका की ओर से दी जा रही अंजाम भुकतने की धमकियों का चीन पर कोई इसर पड़ता नहीं दिख रहा है चीन अमेरिका की धमकियों से डरनी की वज़े खुल कर रूस का सपोर्ट कर रहा है जो कि अमेरिका को रास नहीं आ रहा है। एक तरफ़ प्रतिबंदों को रद दिन नहीं किया गया तो चीन जवाबी कदम उठाएगा। समाचार एजेंसी सिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार चीनी विदेश मंत्राले के प्रवक्ता माउ निंग ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि अमेरिकी कारवाई में अंतरास्टिय कानून और UNSC के जनादेश दोनों की कमी हैं। विदेश मंत्राले के प्रवक्ता माउ ने कहा बे स्पैसिफिक एक करपा प्रितिभंद और अवैद लॉंग टर्म अधिकार छित्र हैं। और चीने हितों के लिए खतरनाक हैं। हम इस कदम की निंदा करते हैं और इसे खारिस करते हैं और अमेरिका के पक्ष में गंभीत आपत्या की हैं। यूक्रेन के मुद्दे पर चीन का रुक अब्जेक्टिव और निश्पक्ष रहा है। है कि चीन रूस को हत्यारों की आपूर्थी करता है और उस बहाने चीनी कंपनियों पर प्रतिबंद लगाया जाए। माओ ने कहा ये पूरी तरह से आधिपत्य और दोहरा मापदंड और पूर्ण पाखंड है। यूक्रियन संकट के पूर्ण रूप से बढ़ने के एक साल पर चीन ने संकट के राजनीतिक समाधान पर अपना इस्थिती पत्र जारी किया। जबकि अमेरिका ने चीनी और अन्य विदेशी कमपनियों पर पृतिबंद लगाये। चीन की चिंता इस वात को लेकर अधिक है कि युद किस मोड पर जाकर खतम होगा। रूस हो या यूक्रेन किसी भी पक्ष की एक तरफा जीत चीन के हितों के लिहास से ठीक नहीं होगी। अगर युद में यूक्रेन को भारी जीत मिलती है तो इससे दुनिया में अमेरिका और पश्चमी जगत का दबदबा और नियंतरन और बड़ेगा। इसके बाद पश्चमी देश चीन से टकराना चाहेंगे ताकि वो चीन के एकी करण के प्रयासों का विरोध कर सकें। चीन सोचता है कि अगर रूस युद के दलदल में फसा रहता है और खुद को इससे निकालने में असमर्थ होने के चलते चीन से जादा मोलभाव करने की इस्तिती में नहीं होता है तो उसके पास चीन के भरोसे रहने के अलावा कोई विकल्प नहीं होगा क्योंकि पश्चम झाल झाल